Sakhi Saheli.
कार्यक्रम सुनने वाली हमारी सभी सखियों को, सखाओं को, सभी श्रोताओं को Chanchal Verma
और Sangeeta Shrivastav का नमस्कार।
नमस्कार। संगीता जी, आज जो हमारे विषय हैं जिन पर हम सखियों से, अपने श्रोताओं से बातचीत करने वाले हैं, कमेंट्स आने शुरू हो गए हैं उनके।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म बहुत बहुत स्वागत है सभी के कमेंट्स का और अम, स्वागत तो हो गया चंचल। अब ये है कि अंतर्राष्ट्रीय कुछ एक दिवस आज हैं।
हम्म।
हम्म, तो सखी विशेष में तो हम बात करेंगे ही अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस है। सखी विशेष में नर्तकी नटराज की बात करेंगे और
और संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस है, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा होगी और अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस भी आज है, इसके बारे में बात होगी। और भाई शुक्रवार का दिन हो, व्यंजन की बात ना हो, ऐसा थोड़ी हो सकता है।
हम्म और हाँ।
और बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस के बारे में कि कैसे इसकी शुरुआत हुई।
हाँ और इसी को लेकर के हमारी एक श्रोता ने लिखा है कि लोक सेवा दिवस पर यूएनपीएसए सार्वजनिक संस्थानों की नवीन और उत्कृष्ट उपलब्धियों की पहचान करके और उन्हें पुरस्कृत करके सार्वजनिक सेवाओं को प्रोत्साहित करता है। यूएनपीएसए का उद्देश्य सतत विकास की प्राथमिकता को बढ़ावा देना है। साथ ही सार्वजनिक सेवा अधिकारियों को दुनिया भर में सार्वजनिक प्रशासन में अधिक कुशल बनाने के लिए प्रेरित करना है।
सार्वजनिक संस्थानों और लोक सेवकों के मूल्य की सराहना करने के लिए संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस हर साल हम मनाते हैं, 23 जून के दिन इसे हम मनाते हैं। और दुनिया भर के सभी क्षेत्रों के विकास में सार्वजनिक सेवा के योगदान और भूमिका पर लोगों को जागरूक किया जा सके, इसी प्रयास के तहत इस दिन को हम मनाते हैं।
हम्म और विकास प्रक्रिया में सार्वजनिक सेवा के योगदान और जनता को दी जाने वाली जो सेवाएँ हैं उनके लिए ये मनाया जाता है। लोक सेवकों के काम को भी मान्यता देता है और युवाओं को सार्वजनिक क्षेत्र में करियर बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है ये दिवस।
20 दिसंबर 2002 का दिन था जिस दिन संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक प्रस्ताव पारित किया और 23 जून के दिन को इस दिन मनाया जाए इसका निर्णय लिया। संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय जो कि न्यूयॉर्क में है, संयुक्त राज्य अमेरिका ने स्थित इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को की थी।
हम्म और कोई दो राय नहीं है कि लोकतंत्र और सफल शासन लोक सेवा या लोक प्रशासन के बिना प्राप्त नहीं किया जा सकता। संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस के मौके पर संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार दिए जाते हैं। इस तरह से पहला पुरस्कार समारोह 2003 में हुआ था। इसे सार्वजनिक सेवा में उत्कृष्टता की सबसे प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय मान्यता के रूप में जाना जाता है।
और ये जो दिन है यानी कि संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस, इस दिन सार्वजनिक सेवा संस्थानों की उपलब्धियों और योगदानों के बारे में पुरस्कार किए प्रदान किए जाते हैं जो विश्व स्तर पर आयोजित किए जाते हैं। और लैंगिक समानता, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए भी अलग अलग कार्यशालाओं का आयोजन किया जाता है।
हाँ, वो इस वजह से कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस बात को लेकर के आगे आएँ और जागरूक रहें।
हम्म।
तो संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस के अवसर पर अफ्रीका लोक सेवा दिवस भी मनाया जाता है। ये दिन दुनिया भर के विभिन्न सार्वजनिक सेवा संगठनों और विभागों द्वारा समुदाय में विकास और सुधार करने में लोक सेवकों की भूमिका को पहचानने के लिए कई कार्यक्रमों का आयोजन करके मनाया जाता है। यानी कि चंचल देखिए कि न सिर्फ ये एक जगह बल्कि कई देशों में एक साथ मनाया जाता है।
बिल्कुल विश्व स्तर पर हम इसे मनाते हैं और इस दिन पर दुनिया भर के सरकारी सेवा के महत्व को भी स्वीकारने के लिए मनाया जाता है।
हम्म।
और इस दिन का उद्देश्य दुनिया भर में जितने भी लोक सेवक हैं, जो प्रयास वो कर रहे हैं, उनको सम्मान भी देना होता है।
हम्म और इस वर्ष संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस की थीम है एक स्वस्थ ग्रह पर शांति, गरिमा और समानता।
इस दिन पर प्रथाओं और रणनीतियों पर चर्चा करने, उभरते हुए महत्वपूर्ण मुद्दों पर बातचीत करने के लिए एक नया दृष्टिकोण खोजने के लिए एक मंच भी प्रदान किया जाता है।
हाँ, जिससे लोग इसमें आगे आ सकें और एक नागरिक के रूप में हम लोक सेवकों की कड़ी मेहनत और प्रयासों की सराहना करके जो ये दिन है उसे मना सकते हैं। और यदि हम व्यक्तिगत रूप से किसी लोक सेवक को जानते हैं तो उनका आभार प्रकट कर सकते हैं। साथ ही इन लोक सेवकों द्वारा हमारे जीवन में निभाई जाने वाली उनकी जो भूमिका है उसके बारे में अन्य लोगों को शिक्षित भी कर सकते हैं।
बिल्कुल ऐसे बहुत सारे लोक सेवक हैं जिनसे हम घिरे रहते हैं, यानी कि हम जो पब्लिकली जो काम करते हैं हमारे लिए, शायद जिनके बिना हमारे दिनचर्या के बहुत सारे काम संभव भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो बिल्कुल अगर हम जानते हैं किसी को निजी रूप में तो ज़रूर उनका धन्यवाद देना बनता है।
हम्म। हम्म।
संगीता जी, और अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस को लेकर।
हम्म, तो फिर तो सबको बिल्कुल बचपन में जाना पड़ेगा चंचल, हैं, क्योंकि खेल तो सभी को पसंद होता है।
और खेल सिर्फ बचपन में नहीं, बड़े होने के बाद भी जब हम कभी खेलते हैं ना तो हमारे उत्साह उमंग को दुगना कर देते हैं और कहते हैं कि शारीरिक स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा है ये।
हम्म।
तो खेल तो खेलते ही रहने चाहिए।
हाँ हाँ बिल्कुल।
और 23 जून का दिन है ये ओलंपिक दिन, ओलंपिक के इतिहास में तो एक खास अहमियत रखता ही है।
हम्म।
हर साल 23 जून को इसे हम मनाते हैं और खेल और स्वास्थ्य के हिसाब से ये एक उत्सव का दिन है।
हम्म, क्योंकि दोनों ही एक साथ हो जाता ना, इसलिए।
जी।
हाँ, तो ये अवसर पूरी दुनिया के लोगों को क्रियाशील बनाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करता है और इसका मुख्य उद्देश्य खेलों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर और हर आयु वर्ग और लिंग के लोगों की भागीदारी को बढ़ावा देना है।
जब पहली बार ये दिवस मनाया गया था, यानी ओलंपिक दिवस मनाया गया था, तो इसे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों द्वारा नौ देशों में मनाया गया था, जिसमें Australia, Belgium, Canada, Great Britain, Greece, Portugal, Switzerland, Venezuela से सभी देश ये शामिल थे।
हाँ हाँ, क्योंकि देखिए कुछ एक शहर ऐसे भी हैं, कुछ एक देश ऐसे भी हैं जहाँ खेलों को बड़ा ही कहते हैं कि प्राचीन काल से ही बहुत प्रसिद्ध है।
बहुत महत्व दिया जाए। जी।
ओलंपिक खेलों का इतिहास जैसे प्राचीन काल में अगर यूनान की राजधानी एथेंस में अठारह सौ छियानवे में ओलंपिया पर्वत पर खेले जाने के कारण इन खेलों का नाम ओलंपिक पड़ा। पिछले दो दशकों से ओलंपिक दिवस लगभग दुनिया के हर कोने में मनाया जा रहा है। बड़े पैमाने पर खेलों को बढ़ावा देने के लिए दुनिया भर में कई तरह की प्रतियोगिताएँ आयोजित की जाती हैं।
और इस अवसर पर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति खेल, सांस्कृतिक और शैक्षिक गतिविधियों का आयोजन करता है। ये गतिविधियाँ उम्र, लिंग, सामाजिक पृष्ठभूमि या खेल क्षमता की कोई परवाह नहीं करती। इनका उद्देश्य सिर्फ खेल के जरिए लोगों को जोड़ना होता है और कुछ देशों ने तो इस कार्यक्रम को अपने स्कूली पाठ्यक्रम में भी शामिल कर लिया है।
हम्म और सांस्कृतिक गतिविधियों का कैसे चंचल की जो ये खेल शुरू होते हैं ना तो इनमें बड़ी सजावट वगैरह की जाती है और तरह तरह के नृत्य वगैरह का भी आयोजन किया जाता है।
हम्म। जी।
तो खेल में बताएँ तो एक तरह से पूरी संस्कृति ही है।
हम्म।
सेंट मैरीज में ओलंपिक समिति की बयालीसवीं बैठक में ओलंपिक दिवस मनाने पर विचार पहली बार अपनाया गया। उन्नीस सौ अड़तालीस में स्वीडन के स्टॉकहोम में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के इकतालीसवें सत्र में विश्व ओलंपिक दिवस मनाने की बात रखी गई थी। इसके लिए 23 जून का दिन चुना गया।
और इसी दिन उन्नीस सौ चौरानवे में पेरिस के सॉरबोन में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना की गई। पियर डी कार्बिटेन ने ओलंपिक खेलों को फिर से जीवित किया और इस आयोजन के लिए राष्ट्रीय ओलंपिक समितियों को लगाया गया और 23 जून के दिन ओलंपिक का इतिहास एक खास दिन बन गया। इसीलिए तो इस दिन को हम मनाते आ रहे हैं तब से बस।
हम्म और ओलंपिक, जो विश्व ओलंपिक दिवस है, इसी बात पे जोर देता है कि खेल के जरिए एक बेहतर दुनिया का निर्माण करना और लोगों को शांति से एक साथ लाना है। क्योंकि देखिए, खेल ही एक ऐसी फील्ड है या एक ऐसा जरिया है, एक ऐसा स्थान है जहां सभी बच्चे मिलकर आते हैं, बचपन से लेकर के बड़े होने तक हर क्षेत्र से हर तरफ से लोग आते हैं और इस तरह से एक संस्कृति कह सकते हैं कि वहां पूरी तरह से डेवलप हो जाती है।
हम्म। और बिल्कुल हर चार सालों में इन खेलों का आयोजन किया जाता है। विश्व में होने वाली सबसे बड़ी खेल प्रतियोगिता भी है और लगभग 200 से ज़्यादा देश इसमें हिस्सा लेते हैं। इस प्रतियोगिता में कई तरह के ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन खेल भी होते हैं।
हजारों छोटे बड़े देशों के लोग कई अलग अलग तरह से खेलों में भाग लेते हैं, अपनी प्रतिभा का परिचय देते हैं और अपने देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। ओलंपिक दिवस आज के समय में केवल एक खेल इवेंट न रहकर काफी आगे बढ़ चुका है। इसमें हमेशा कुछ नए खेलों को शामिल किया जाता है।
बिल्कुल, जो खेलों की जो एक सूची है वो बढ़ती ही जा रही है, इतने सारे नए खेल इसमें शामिल होते जा रहे हैं। और आज के समय में ओलंपिक दिवस उत्सव ना रहकर एक अंतर्राष्ट्रीय प्रयास भी बन चुका है।
हम्म।
खेल के द्वारा खिलाड़ियों में सही खेल, एक दूसरे के लिए सम्मान और खेल की भावना को बढ़ावा दिया जाता है।
हाँ, तो भावनात्मक तौर पर भी अगर देखें तो काफ़ी कारगर है ये इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं।
हम्म।
और साथ ही इस दिन विश्व के अलग अलग हिस्सों में कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं जिसमें हर उम्र के लोग शामिल होते हैं, जिसके लिए अलग अलग थीम तैयार की जाती है। इस बार एक अलग थीम के साथ खेल का आयोजन किया गया है।
बिल्कुल, और इस बार की जो थीम है वो है लेट्स मूव. और इस थीम को इसलिए रखा गया ताकि लोग इससे प्रेरित हों, अपना अपना खुद का भी ध्यान रखें, आगे बढ़ें। और पिछले साल यानी 2022 को जो थीम थी वो थी together for a peaceful world. ऐसे गाने होते हैं ना संगीता जी, वो थिरकने पे मजबूर कर देते हैं।
हम्म। हाँ, और देखिए क्या होता है कि थोड़ा बहुत तो थिरकना सभी को अच्छा लगता है, थोड़ा बहुत डांस सभी को अच्छा लगता है।
तो बस ऐसी ही थिरकन वाली जो बात है ना, वो आज हमारी सखी में भी है।
हम्म हम्म
इनका नाम है नर्तकी नटराज, जो कि एक भरतनाट्यम डांसर हैं और कई सम्मान और पुरस्कारों से इनको नवाजा भी जा चुका है। और अब तमिलनाडु राज्य विकास नीति परिषद के सदस्य के रूप में भी वो एक ट्रांस वुमन या यूँ कहें कि ट्रांस समुदाय के लिए स्वास्थ्य सेवा और रोजगार उपलब्ध कराने के क्षेत्र में कार्य कर रही हैं। और ऐसा पहली बार हुआ है संगीता जी कि किसी कलाकार को इस सदस्य की सूची में शामिल किया गया है।
हम्म और उन्नीस में तमिलनाडु के मदुरई जिले के अनुपन्नडी के पास एक छोटे से गाँव में नटराज का जन्म हुआ। उनके परिवार में नटराज और उनके नौ अन्य भाई बहन एक संयुक्त परिवार में रहते थे। दस साल की उम्र में उनके परिवार ने अपने बेटे के स्त्री स्वभाव पर ध्यान देना शुरू किया और उनके परिवार में उन्हें स्वीकार किया गया, जिसके चलते 11-12 साल की उम्र में उन्हें घर छोड़ना पड़ा।
परिवार के अस्वीकार करने पे जब घर छोड़ना पड़ा उन्हें, तो उन अपनी एक सहेली के साथ में वो नृत्य गुरु की तलाश में निकल पड़ी और तंजावुर चली गई, क्योंकि उन्होंने सुन रखा था कि गुरु किट्टप्पा पिल्लई, जो कि शास्त्रीय नृत्य के पर्याय माने जाते हैं, वो इसी शहर में रहते हैं। और ये जो गुरु किट्टप्पा पिल्लई हैं, ये वही गुरु थे जिन्होंने अभिनेत्री वैजयंती माला, हेमा मालिनी, सुधा रानू रघुपति और बहुत सारी ऐसी कई अभिनेत्रियों को और भी जाने कितनी लड़कियों को भरतनाट्यम की शिक्षा दी थी।
एक लंबे इंतजार के बाद गुरु पिल्लई आखिरकार उन्हें भारतीय शास्त्रीय नृत्य भरतनाट्यम की दुनिया से परिचित कराने के लिए सहमत हो गए। उनके नृत्य गुरु पिल्लई ही थे जिन्होंने उन्हें नर्तकी ये नाम दिया। यही नाम उनके लिए चमत्कार सिद्ध हुआ।
उन गुरु के गुरुकुल में रहकर लगातार पंद्रह सालों तक वे नृत्य की शिक्षा लेती रहीं और वहीं पर अभ्यास भी उन्होंने किया। वहीं नर्तकी ने तंजावुर स्थित नायकी भाव शैली में महारत भी हासिल की। ये भरतनाट्यम में तंजावुर नाम की एक अलग दुर्लभ और बहुत प्राचीन शैली है और इस नृत्य को मंदिरों में देवताओं की भक्ति के रूप में भी शामिल किया गया है। और आज बहुत ही कम नर्तकियां हैं जो इस नृत्य को करती हैं, लेकिन नर्तकी नटराज भारत और विदेशों में इसी नृत्य शैली का जुड़ा हुआ एक जाना माना चेहरा बन गई हैं।
नटराज के लिए भरतनाट्यम ही वो माध्यम था जिससे वो अपने अस्तित्व को अभिव्यक्त कर सकती थीं। यहाँ तक कि जब उन्होंने नृत्य सीखा तो नृत्य प्रदर्शन से इकट्ठा किए धन से अपनी उच्च माध्यमिक शिक्षा पूरी करने में भी कामयाबी हासिल की। नर्तकी नटराज कानून की शिक्षा हासिल करना चाहती थीं, लेकिन ट्रांसजेंडर होने के कारण लॉ कॉलेज में प्रवेश नहीं मिल सका।
उसके बाद उन्होंने अपनी शिक्षा बीच में ही छोड़ दी।
और जब वो प्रदर्शन करती हैं तो उस प्रदर्शन के बारे में उनका कहना है कि जब वे मंच पर होती हैं तो एक अलग ही स्तर पे पहुँच जाती हैं, खुद को पूरी तरह से भूल कर परफॉर्म करती हैं। और कहा जाता है कि दर्शकों में भी उनके प्रदर्शन के दौरान बहुत खास अनुभव उन्हें हुए हैं। और इस बारे में उनका कहना यह है कि मैं कुछ खास नहीं करती, बस ये उस पल में एक ऊर्जा होती है जो हम सभी में से होकर गुजरती है।
हाँ, नर्तकी नटराज का मानना है कि ये उनके भरतनाट्यम के लिए उनका प्रेम, जुनून और समर्पण ही था जिसने उन्हें पहचान और सफलता दिलाए दिलाने में मदद की। वो कहती हैं कि आज तक मुझे जितने भी पुरस्कार मिले हैं वो एक भरतनाट्यम कलाकार के रूप में मेरी योग्यता के कारण है, न कि इसलिए कि मैं ट्रांसजेंडर हूँ।
तो बात पुरस्कारों की चली है तो हम बता दें कि भारत नर्तकी जो हैं ये भारत, अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोप के बहुत सारे प्रमुख समारोह में प्रदर्शन कर चुकी हैं और 2019 में इन्हें चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान पद्मश्री इसे सम्मानित किया जा चुका है और भरतनाट्यम के क्षेत्र में इन्हें पुरस्कार दिया गया था। साल 2014 में संस्कृति विभाग भारत सरकार से एक वरिष्ठ फेलोशिप भी वो प्राप्त कर चुकी हैं। तमिलनाडु सरकार कलाई कलायम मणि पुरस्कार भी उन्हें प्रदान किया जा चुका है। 2016 में पेरियार मणियम्मई विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की मानद उपाधि भी उन्होंने प्राप्त की है।
हम्म तो इतनी सारी उपाधियाँ देखिए और इतना सारा नाम, कितना अच्छा लगता है कि जब उनकी मेहनत इस तरह से सफल हुई तो ट्रांसजेंडर समुदाय के बारे में युवा मन को संवेदनशील बनाने के लिए तमिलनाडु में ग्यारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए पाठ्यपुस्तकों में डॉक्टर नर्तकी नटराज की सफलता की कहानी पर एक अध्याय को पाठ्यक्रम में स्थान भी दिया गया है।
जी। और ये बहुत अच्छा कदम है ताकि इनके बारे में दुनिया को पता लगे और जब पाठ्यक्रम में बच्चे पढ़ते हैं इन चीज़ों के बारे में तो उन्हें भी अच्छा ज्ञान मिलता है, वो प्रेरणा लेकर आगे बढ़ सकते हैं। और पिछले तीन दशकों से नर्तकी नटराज का जीवन जो है पूरी तरह से भरतनाट्यम के अभ्यास में डूबा हुआ है, मतलब वो उसी में पूरा रम चुकी हैं। और अपनी एक कला, नृत्य कला संस्था भी उन्होंने शुरू कर रखी जिसकी जो शाखाएँ हैं वो अमेरिका, ब्रिटेन, नॉर्वे इन अलग अलग देशों में भी हैं। और इस ट्रस्ट की कमाई से जो भी हिस्सा आता है इसमें एक बड़ा हिस्सा वो ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए सशक्तिकरण के लिए समर्पित कर देती हैं ताकि उन्हें भी सम्मान की जिंदगी जीने को मिले।
हम्म और वो भी आगे चलकर कुछ कर पाए तो एक तरह से सहायता भी हो जाती है।
जी।
नर्तकी नटराज जिन्हें उनके परिवार द्वारा अस्वीकार किया गया था, आज दुनिया भर में उन्होंने न सिर्फ अपनी एक अलग पहचान बनाई बल्कि ट्रांसजेंडर समुदाय के उन सभी लोगों के लिए काम कर रही हैं जो अस्वीकृति के डर से अपने सपनों को का पीछा करने के पीछे हट जाते हैं, यानी कि वो जो करना चाहते हैं उसमें हाँ कदम पीछे ले लेते हैं।
वो कदम पीछे ले लेते हैं अपने। जी।
तो वो चाहती हैं कि वो एक दर्पण बने जो।
उन्हें अपने लक्ष्य तक पहुँचने के लिए प्रोत्साहित करे।
अपने अधिकारों और स्वीकृति के लिए संघर्ष करती हुई उनकी जैसी न जाने कितनी ही महिलाएँ हैं और उनके लिए ये एक बहुत बड़े उदाहरण के रूप में उभर कर सामने आई हैं संगीता जी। और उनका तो यही कहना है कि सफलता पाने के लिए जुनून और आत्मविश्वास इनकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये तो बात हुई नर्तकी नटराज की और इसके बाद हम आते हैं वापस अपने विषय पर।
हम्म और बात करते हैं कुछ एक महिलाओं की जो समाज में जिनकी स्थिति जो है बड़ी बड़ी अजीबो-गरीब सी हो जाती है, नहीं चंचल?
जी।
तो ऐसी ही बात है, अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस आज है।
और विश्व स्तर पर ऐसे दिवस मनाए जाते हैं। हमारे एक सुनने वाले ने लिखा भी कि इस दिवस के बारे में इससे पहले उन्हें कोई जानकारी नहीं थी और इस तरह के बहुत सारे दिवस होते हैं जिनके बारे में वाकई में हमें कोई जानकारी नहीं होती है, कोई ज्ञान नहीं होता है और इनको शुरू करने का कोई ना कोई उद्देश्य ज़रूर होता है और उद्देश्य हम कह सकते हैं कि भाई उन महिलाओं की स्थिति में सुधार हो, उन्हें भी सम्मान से जीने का अधिकार मिले, इसीलिए तो ये दिवस मनाया जाता है।
हम्म।
इसके महत्व को कहीं या इसकी ज़रूरत को समझा गया, इसीलिए इसकी शुरुआत भी हुई।
हम्म क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि भाई बहुत सारे, देखिए बहुत सारे सपने होते हैं, बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन अचानक से जब कुछ इस तरह की स्थिति होती है तो बिल्कुल परिस्थिति बदल जाती है, स्थिति बदल जाती है, मन मस्तिष्क पे बड़ा ही गहरा असर पड़ता है।
जी।
तो बहुत सी बातें ऐसी हो जाती हैं जो हम ये कह सकते हैं कि भाई जो सोची नहीं जा सकती। तो ऐसे में इस तरफ ध्यान देना बहुत ज़रूरी है।
ऐसा ही होता है जब शादी के बाद बहुत सारे सपने संजोकर कोई लड़की ससुराल जाती है और बहुत सारे उसके अरमान होते हैं और ये सपने सबके पूरे हो जाए ऐसा ज़रूरी नहीं होता। कुछ ना कुछ ऐसा कई बार हो जाता है कि हम किसी हादसे का शिकार हो जाते हैं, किसी अन्य बीमारी की वजह से, किसी अन्य परेशानी की वजह से जीवन साथी का साथ हमसे छूट जाता है और जब ऐसा हादसा किसी महिला के साथ होता है तो दुख और निराशा इसके अलावा कुछ भी हाथ नहीं लगता और ज़िंदगी के लिए जो सपने उन्होंने देखे थे वो टूट के बिखर जाते हैं। इतना ही नहीं संगीता जी, शिक्षा का इतना प्रचार प्रसार होने के बाद भी उन महिलाओं की स्थिति को उस सम्मान की नज़र से नहीं देखा जाता जिसकी वो हकदार हैं।
हम्म और चूंकि बहुत ही अजीबो-गरीब परिस्थिति होती है, पता नहीं चलता कि क्या से क्या हो गया, तो इस वजह से किसी को खोने से जो हमारे जीवन में एक खाई सी पैदा हो जाती है। क्योंकि देखिए जिससे इतनी सारी बैठकर दिल की बातें होती हैं, घर गृहस्थी की बातें होती हैं या जो सपने होते हैं, तो इस तरह अपने पति को खोने से एक स्त्री की जो कुछ दशा होती है वो इसी प्रकार से हो जाती है कि कई बार ऐसा भी होता है कि अलगाव एक तरह से कह सकते हैं कि मानसिक स्थिति इस तरह की मानसिक स्थिति से गुजरते हैं हम।
और ऐसे में समाज की, हमारी, हम सभी की जिम्मेदारी बनती है कि उनको सम्मान का दर्जा मिले, इसके लिए हम प्रयास करें और उन्हें उनका हक दिलाने के लिए ही हर साल 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस मनाया जाता है। इसके बारे में देखिए हमारे एक सुनने वाले हैं, उन्होंने भी लिखा है कि SAKHI SAHELI के विषय बहुत अच्छे हैं, महत्वपूर्ण दिवस है विधवा दिवस और दुनिया भर में आ, ऐसी स्त्रियाँ बहुत सारे जो स्त्रियाँ हैं जिनका जो पति है उनसे साथ अगर छूट गया है, उनकी मृत्यु हो गई है, तो बहुत सारे अधिकार उनके छीन लिए जाते हैं, उनका शोषण भी होता है।
हम्म।
हालाँकि अशिक्षा की वजह से हालाँकि अशिक्षा की वजह से ये सब होता है, लेकिन अब सरकार भी इस ओर जागरूक है और इन महिलाओं के लिए राज्य सरकारों ने विधवा पुनर्विवाह की योजनाएँ भी बनाई हैं। सरकारों ने विधवा पेंशन और उनकी बेटियों के विवाह में भी सहायता देने के लिए योजनाएँ बनाई हैं। मनरेगा के तहत भी विधवा महिलाओं को उनकी पहचान कराने के लिए विशेष प्रावधान दिए गए हैं ताकि उन्हें सौ दिन तक लगातार काम दिया जा सके।
हम्म तो इस सिलसिले में वो भी आगे आएँ और देखें कि भाई क्या सुविधाएँ हैं, क्या नहीं हैं, तो उस हिसाब से फिर आगे बढ़ें और ये सुविधाएँ जो भी हैं उनका लाभ उठाने की कोशिश करें और साथ ही साथ सबकी जहाँ तक बात है तो उन्हें तो इस बात पर विचार करना चाहिए और सहायता के लिए खुद से भी आगे आना चाहिए, मानसिक स्थिति से भी और आर्थिक से भी। हमारे देश में ऐसी महिलाओं की स्थिति में सुधार लाने के लिए कई महापुरुष आगे आए और उन्होंने इसका विरोध भी किया। ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने इसे एक चुनौती के रूप में लिया और 7 दिसंबर 1856 को कोलकाता में पहली बार विधवा पुनर्विवाह करवाया था, या कह सकते हैं कि कलकत्ता में।
और जिस समय अंग्रेज़ राज हमारे देश में था, यानी कि ब्रिटिश सरकार हुआ करती थी, उस समय भी इस पर एक अधिनियम लाया गया था जिसे लॉर्ड कैनिंग ने लाया था और उनकी शादी को वैध करार दे दिया गया था। इन महिलाओं को ज़रूरत है मदद की, बराबरी की और सम्मान की। और आज ये महिलाएँ जो अपने अधिकारों से वंचित हैं, इस बात को हमें ध्यान में रखना चाहिए कि ये हमारे समाज का, हमारे देश का, हमारा ही एक हिस्सा है, इसीलिए इनको पूरा सम्मान मिले।
और इसमें से कुछ ऐसी भी होती है ना चंचल, जिनकी उम्र बहुत कम होती है तो उनके सारे सामने तो पूरी ज़िंदगी होती है, तो और कुछ ऐसी होती हैं कि जिनकी उम्र कम होती है, बच्चे भी साथ में होते हैं, तो पूरी ज़िंदगी का ही सवाल होता है, उनकी भी ज़िंदगी का सवाल होता है, साथ ही साथ उनके बच्चों की भी ज़िंदगी का सवाल होता है।
जी। जी। संगीता जी, एक स्त्री क्या चाहती है कि समाज में उसे सम्मान मिले, और इसीलिए हमने आज इस दिवस के बारे में बात की।
हम्म।
और हमारे एक श्रोता हैं, उनका बहुत अच्छा इस पर एक उन्होंने बात लिखी है, मैं पढ़कर सुनाती हूँ। लिखते हैं कि ये सच है, आधुनिक होते समाज में आज भी इन महिलाओं को अलग अलग कुप्रथाओं और सामाजिक प्रतिबंधों के कारण कष्टमय जीवन जीने को विवश होना पड़ता है। पति की मृत्यु हो जाने के बाद उनका जीवन बेरंग सा हो जाता है। समाज उनसे पहनने ओढ़ने, साज श्रृंगार से लेकर खान पान और किसी प्रसंग पर्व में शामिल होने तक भी उन पर रोक टोक लगा देता है। विधवाओं की इस स्थिति के पीछे समाज का वो रूढ़िवादी सच सोच जो है वो दोषी है, जो उनके जीवन को बहुत जटिल बनाकर उन्हें समाज से कटा हुआ महसूस करवाता रहता है। इन स्त्रियों पर लगाई जा लगाई जाने वाली ये सभी पाबंदियाँ उनके स्वतंत्र जीवन और उनके अवसरों की समानता के अधिकारों में बाधा खड़ी कर देती हैं और किसी भी समाज में इन महिलाओं की बेहतर स्थिति के लिए उसके विकास को, देश के विकास को प्रदर्शित करती हैं। महिलाओं के साथ अत्याचार करने वाला समाज कभी भी सभ्य नहीं कहा जा सकता। इसीलिए इस प्रथा की आड़ में महिलाओं का स्वतंत्रता का हनन बंद होना चाहिए और इनकी बात बिल्कुल सच है। हम अपने तहत हर कदम उठा सकते हैं। अगर हम ऐसी किसी महिला को देखें तो उनकी मदद करें और अगर हमारे परिवार में है और उनके साथ अगर कोई अत्याचार या कोई दुर्विरोध हो रहा है तो वहाँ भी हम आवाज़ अपनी उठा सकते हैं।
हाँ, क्योंकि देखिए क्या होता है कि सभी जो बातें हैं उनके लिए तो कोई तैयार पहले से होता नहीं है।
जी।
किसके साथ क्या परिस्थिति हो जाएगी ये भी नहीं कहा जा सकता है, किसके ऊपर क्या विपत्ति कब आ जाएगी ये भी नहीं कहा जा सकता है। तो जो भी है सब कुछ समाज में भी है और समाज से ही सब कुछ है।
बिल्कुल हम उन्हें उपेक्षित महसूस ना होने दें।
तो हम्म
बिल्कुल वो हमारे परिवार का, समाज का हिस्सा है। उनके अधिकार उनसे छीनने की कोशिश ना करें और अधिकारों के साथ साथ उनको सम्मान भी देना है।
हम्म और अब किचन की तरफ चलें।
हाँ बिल्कुल चलते हैं रसोई की तरफ और अचानक से मेहमान आ जाएं और इतनी गर्मी पड़ रही तो ठंडा ठंडा सा क्या बना के दे सकते हैं उनको?
हाँ। हम्म, देखिए नींबू का शरबत तो बहुत हाँ, बहुत जल्दी से बन जाता है।
आम सी बात है। और इन दिनों गर्मियां हैं, आम खूब आ रहा है तो कच्चे आम का पना भी हम बनाते हैं।
हम्म, और अगर कोई आ जाए तो ठंडा ठंडा सा जो एनर्जी है वो बहुत गुड़ में बहुत एनर्जी होती है। देखिए गुड़ जो होता है वो गन्ने से भी बनाते हैं और वो एक सौदागर फिल्म आई थी जिसमें देखा होगा कि बड़ा बढ़िया सा गुड़ बनता है।
जी। हम्म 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 हाँ जी।
तो गुड़ की तो खैर अपनी बात है, अपनी चटखार है और अपना स्वाद है। गुड़ का शरबत, हाँ गुड़ का शरबत बता देते हैं ना, जल्दी से बन जाता है।
तो बताने क्या वाली हैं आप? अच्छा, गुड़ का शरबत, ये तो बड़े बिल्कुल जल्दी से बनेगा और बड़ी आसान, बिल्कुल ऊर्जा देने वाली चीज है।
हाँ, तो इसके लिए थोड़ा सा गुड़ यानी कि अगर हिसाब से बताएं तो 100 ग्राम तक पुदीने की पत्ती थोड़ी सी, नींबू का रस एक टेबल स्पून, अदरक थोड़ा सा मिला लें इसमें तो बहुत अच्छा है। एक इंच टुकड़ा उसको कद्दूकस कर लें या फिर उसको अच्छी तरह से कूट लें।
हम्म।
सौंफ का पाउडर एक टेबल स्पून, भुना हुआ ज़ीरा पाउडर एक टेबल स्पून, काला नमक थोड़ा सा यानी कि एक चौथाई टेबल स्पून लेंगे तो ठीक है।
बिल्कुल काला नमक जो है ये शरबत में जरा वो है स्वाद बढ़ा देता है।
हाँ हाँ, और काली मिर्च पिसी एक चौथाई टेबल स्पून। तो फिर आइस क्यूब्स भी रख लें तो बहुत अच्छा है क्योंकि ठंडा ठंडा सा रहे।
बिल्कुल अगर आपको ज़्यादा ठंडा चाहिए तो आइस क्यूब लें, अदरवाइज़ अगर आपको बहुत ठंडा नहीं पीना है क्योंकि ज़्यादा ठंडा है आपके गले को अगर नुकसान करता है तो आप मटके के पानी में या फ्रिज के पानी में भी इसे बना सकते हैं।
हम्म, हाँ, और नमक भी थोड़ा सा डालना है स्वाद अनुसार, है ना। तो गुड़ का शरबत बनाने के लिए गुड़ का अ, सबसे पहले गुड़ को लें और उसके बाद उसे कूट कर बारीक कर लें और थोड़ा सा साफ भी कर लें इसको। उसके बाद एक गहरे तले वाले बर्तन में डालकर उसमें दो कप पानी मिला दें। इसके बाद कुछ थोड़े समय के लिए गुड़ को रख दें जिससे वो पानी में अच्छी तरह से घुल जाए और बीच बीच में थोड़ा सा चम्मच से हिला दें। दस मिनट तक सारा गुड़ पानी में अच्छी तरह से घुल जाएगा। इसके बाद अदरक अच्छी तरह से धोकर उसे कद्दूकस कर लें या फिर कूट लें। फिर पुदीने की पत्तियां धोकर बारीक काट लें और गुड़ का पानी और एक बार फिर जो चम्मच से कुछ सेकंड तक घोलने के बाद इसे कद्दूकस किया हुआ अदरक वगैरह, जो पुदीना, जो भी चीज़ें हमारे पास हैं, नींबू का रस वगैरह, सब उसमें मिला दें, अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा नमक उसमें डाल दें, ज़ीरा पाउडर, काली मिर्च, सौंफ पाउडर, काला नमक, ये सारी चीज़ें डाल दें।
हम्म।
घोलने के बाद में इसकी प्रक्रिया पूरी करें। दस मिनट के बाद अलग से इसे रख दें सारी चीज़ें, चीज़ों का, जिससे थोड़ी देर में फ्लेवर मिक्स हो जाएगा और उसके बाद फिर छान लें और फिर
और ये जो चीज़ें हैं स्वाद को तो बढ़ाएंगी ही, सेहत के लिए भी बहुत अच्छी हैं। बिल्कुल सही है, ज़िंदगी के प्यार को हम बांट लें और बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी बातें हमने आज बांटी, लेकिन अब घड़ी की सुई कह रही है कि हमारे जाने का वक्त हो गया है।
हम्म तो सभी को Sangeeta Shrivastav नमस्कार।
और Chanchal Verma का नमस्कार।
विविध भारती।